शेयर बाजार में लगातार बनी हुई है तेजी। निफ्टी अपने अब तक के सबसे ऊंचे स्तर पर बंद हुआ है। शेयर बाजार की तरह Money9 भी नई ऊंचाई को छू रहा है। नमस्कार, मैं हूं वरुण और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा कार्यक्रम MoneyTime, जहां मिलती हैं आपको जेब और जिंदगी से जुड़ी हर खबर। चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला और आज की पहली खबर है अडानी ग्रुप से जुड़ी हुई, जो लेकर आ रहा है इतिहास का सबसे बड़ा एफपीओ। अरबपति कारोबारी Gautam Adani की flagship company Adani enterprises follow on public offer यानी एफपीओ के जरिए बीस हजार करोड़ रुपए जुटाएगी। कंपनी से पैसे का इस्तेमाल अपने कारोबार का विस्तार करने के लिए करेगी। अडानी ग्रुप का कारोबार पोर्ट पावर से लेकर सीमेंट उद्योग तक फैला हुआ है। कंपनी अब पेट्रोकेमिकल्स जैसे नए क्षेत्रों में प्रवेश की योजना बना रही है। अडानी इंटरप्राइजेज में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बहत्तर फीसदी है, बाकी करीब अट्ठाईस फीसदी हिस्सेदारी बीमा कंपनियों और विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के पास है। अगर अडानी इंटरप्राइजेज बीस हजार करोड़ रुपए जुटाने में सफल होती है तो यह अब तक के इतिहास का सबसे बड़ा एफपीओ होगा। अब यह रिकॉर्ड यस बैंक के नाम है, जो जुलाई 2020 में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का एफपीओ लेकर आया था। अगली खबर जुड़ी है भारतीय अर्थव्यवस्था से। देश के मुख्य आर्थिक सलाहकार वी अनंत नागेश्वरन ने उम्मीद जताई है कि घरेलू अर्थव्यवस्था मौजूदा दशक के शेष वर्षों में साढ़े छह फीसदी और उससे अधिक की दर से आगे बढ़ती रहेगी। उन्होंने निजी क्षेत्र के विश्लेषकों, भारतीय रिजर्व बैंक और ओईसीडी और आईएमएफ जैसी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों के अनुमानों का हवाला देते हुए कहा कि चालू वित्त वर्ष में आर्थिक वृद्धि दर साढ़े छह से सात फीसदी के बीच बनी रहेगी। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किया है आज एक बड़ा ऐलान। उन्होंने कहा कि भारत सरकार के पंद्रह साल से अधिक पुराने सभी वाहनों को कबाड़ में बदला जाएगा और इससे संबंधित नीति राज्यों को भेजी गई है। नई नीति के तहत भारत सरकार के सभी पंद्रह साल से अधिक पुराने वाहनों को कबाड़ में बदल दिया जाएगा। सभी राज्यों से भी इस नीति के तहत कदम उठाने को कहा गया है। इसके अलावा गडकरी ने कहा कि पानीपत में इंडियन ऑयल के दो संयंत्र लगभग शुरू हो गए हैं, जिसमें से एक प्रतिदिन एक लाख लीटर एथेनॉल का उत्पादन करेगा, जबकि दूसरा संयंत्र चावल के भूसे का उपयोग कर प्रतिदिन डेढ़ सौ टन बायो बिटुमेन का निर्माण करेगा। उन्होंने कहा इन संयंत्रों से पराली जलाने की समस्या में कमी आएगी।
Long term capital gain tax को लेकर सामने आई है एक बड़ी खबर। वित्त मंत्रालय long term capital gain tax के ढांचे को युक्ति संगत बनाने पर विचार कर रहा है। एक अधिकारी ने कहा कि इसके लिए समान परिसंपत्ति वर्गों के बीच समानता लाने और इंडेक्स लाभ की गणना के लिए आधार वर्ष में संशोधन करने की तैयारी है। इस समय एक वर्ष से अधिक समय के लिए रखे गए शेयरों पर long term capital gain tax दस फीसदी की दर से लगता है। अचल संपत्ति और दो साल से अधिक समय के लिए रखे गए अनलिस्टेड शेयरों और तीन साल से अधिक के लिए रखे गए डेट इंस्ट्रूमेंट और आभूषणों की बिक्री पर बीस फीसदी long term capital gain tax लगता है। राजस्व विभाग अब long term capital gain tax की गणना के लिए टैक्स दरों के साथ ही इन्हें रखे जाने की अवधि को युक्तिसंगत बनाने पर विचार कर रहा है। म्यूचुअल फंड को लेकर सेबी ने किया है बड़ा बदलाव। पूंजी बाजार नियामक सेबी ने म्यूचुअल फंड यूनिट की खरीद बिक्री को भेदिया कारोबार संबंधी नियमों के दायरे में लाने के लिए नियमों में बदलाव किया है। इस समय भेदिया कारोबार संबंधी नियम सूचीबद्ध कंपनियों के शेयरों के मामले में लागू होते हैं। इसके अलावा सूचीबद्ध होने के लिए प्रस्तावित कंपनियों पर भी ये नियम लागू होते हैं। अभी तक म्यूचुअल फंड इकाइयों को प्रतिभूतियों की परिभाषा से बाहर रखा गया था। सेबी का ताज़ा फैसला फ्रैंकलिन टेम्पल्टन प्रकरण के बाद आया है, जिसमें फंड हाउस के कुछ अधिकारियों पर यह आरोप है कि उन्होंने छह ऋण योजनाओं पर रोक लगाए जाने से पहले उन योजनाओं में अपनी हिस्सेदारी को बेच दिया था। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ, जो है बुलेटिन की छठी खबर। नहीं थम रहा है एफडी पर इंटरेस्ट रेट बढ़ने का सिलसिला। जी हां, अब Bandhan bank, union bank of India और आरबीएल बैंक ने एफडी पर ब्याज दर बढ़ाने की घोषणा की है। सात दिन से लेकर दस साल वाली एफडी पर बंधन बैंक तीन दशमलव दो पाँच फीसदी से लेकर पाँच फीसदी, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया तीन फीसदी से लेकर छः दशमलव सात शून्य फीसदी और आरबीएल बैंक तीन दशमलव दो पाँच फीसदी से लेकर छः दशमलव दो पाँच फीसदी तक का ब्याज दे रहा है। तीनों बैंक सीनियर सिटीजन को आधा फीसदी अतिरिक्त ब्याज की पेशकश कर रहे हैं। अब बुलेटिन की सातवीं खबर जो बताएगी आपको भारतीय रुपये का आगे क्या होगा हाल। चलिए जान लेते हैं। अर्थशास्त्रियों का मानना है कि रुपए पर अगले साल भी दबाव बना रह सकता है और यह अमेरिकी डॉलर के मुकाबले पिचासी प्रति डॉलर के स्तर तक भी जा सकता है। इस साल फरवरी के अंत में रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद कच्चे तेल की कीमतें बढ़ने और आपूर्ति श्रृंखला के बाधित होने से घरेलू मुद्रा पर भारी दबाव पड़ा है। रुपया 19 अक्टूबर को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले तिरासी प्रति डॉलर के सर्वकालिक निचले स्तर पर पहुंच गया था। अर्थशास्त्रियों ने कहा कि चालू खाते के बढ़ते घाटे को देखते हुए रुपए पर दबाव बना रहेगा।
अगली खबर है 5G से जुड़ी हुई। देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी जियो ने गुजरात के सभी 33 जिला मुख्यालयों में ट्रायल के तौर पर 5G सेवाएं शुरू कर दी हैं। इसके साथ ही गुजरात ऐसा पहला राज्य बन गया है जिसके सभी जिला मुख्यालयों में 5G सेवा शुरू हो चुकी है। जियो अपने उपभोक्ताओं को 5G सेवा देने के लिए कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं ले रही है। राज्य में इस सेवा की शुरुआत कंपनी की ट्रू 5G पहल के तहत की गई है। अब खबर है रोजगार से जुड़ी हुई। जुलाई से सितंबर में बेरोजगारी दर सालाना आधार पर घटकर सात दशमलव दो फीसद पर आ गई है। वहीं दूसरी ओर बड़ी संख्या में कंपनियों ने दिसंबर तक अपने प्रशिक्षुओं की संख्या बढ़ाने में रुचि दिखाई है। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के मुताबिक शहरी क्षेत्रों में पंद्रह वर्ष और उससे अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए बेरोजगारी दर जुलाई से सितंबर 2022 में सालाना आधार पर घटकर सात दशमलव दो फीसदी पर आ गई। एक साल पहले समान अवधि में बेरोजगारी दर नौ दशमलव आठ फीसदी थी। टीमलीज डिग्री अप्रेंट, अप्रेंटिसशिप रिपोर्ट के अनुसार कंपनियां 2022 की दूसरी छमाही में प्रतिभा के मुख्य स्रोत के रूप में प्रशिक्षुओं को जोड़ना चाहती हैं। अब हम आ गए हैं आज की आखिरी खबर पर जो आईपीओ से जुड़ी हुई है। इंजीनियरिंग समाधान मुहैया कराने वाली यूनिपार्ट्स इंडिया ने अपने 836 करोड़ रुपए के आरंभिक सार्वजनिक निर्गम यानी आईपीओ के लिए मूल्य दायरा 548 से 577 रुपए प्रति शेयर तय किया है। कंपनी का आईपीओ बिक्री के लिए 30 नवंबर को खुलेगा और 2 दिसंबर को बंद होगा। एंकर निवेशक 29 नवंबर को शेयरों के लिए बोलियां लगा सकेंगे। यूनिपार्ट्स ने इससे पहले दिसंबर 2018 और सितंबर 2014 में सेबी के पास आईपीओ के शुरुआती दस्तावेज जमा किए थे, जिसके लिए उसे मंजूरी भी मिल गई थी, लेकिन वह आईपीओ लेकर नहीं आई थी। आज की खबरों का सफर यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है आपको हमारा ये कार्यक्रम जरूर पसंद आया होगा। अगर आप रोज इस तरह काम की खबरें देखना और सुनते रहना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अपनी पसंद नापसंद बताने के लिए कमेंट जरूर करें। अगर आपका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दर्ज कराएं। अगर आप Money9 के बाकी तमाम खास कार्यक्रमों को देखना चाहते हैं तो Money9 के ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें। अब आपसे मुलाकात होगी सोमवार को, तब तक के लिए अलविदा।